स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Todaysdawneducation में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारत का स्वतंत्रता संघर्ष टॉपिक से थर्टी टॉप GK questions को। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए हुए हम शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सबसे कम उम्र में फांसी की सज़ा पाने वाले क्रांतिकारी कौन थे? तो इसका सही आंसर है दोस्तों खुदीराम बोस। सबसे कम उम्र में फांसी की सज़ा पाने वाले क्रांतिकारी खुदीराम बोस थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो इसका सही आंसर है भगत सिंह ने। इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शहीद आजम के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है भगत सिंह को। भगत सिंह को शहीद आजम के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्य समाज सभा की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर है पंडिता रमाबाई। पंडिता रमाबाई ने आर्य महिला समाज की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के समय कुख्यात सेल्युलर जेल कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों अंडमान में। अंडमान में सेल्युलर जेल स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर है रास बिहारी बोस ने। इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना रास बिहारी बोस ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर है पंडित नेहरू और सुभाष चंद्र बोस। पंडित नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला जज कौन था? तो इसका सही आंसर है जीसी हिल्टन। जीसी हिल्टन भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला जज था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सबके लिए एक जाति, एक धर्म और एक ईश्वर का नारा किसने दिया? तो इसका सही आंसर है नारायण गुरु ने। नारायण गुरु ने सबके लिए एक जाति, एक धर्म और एक ईश्वर का नारा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता कौन है, कौन थे? तो इसका सही आंसर है चौधरी रहमत अली। चौधरी रहमत अली पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सवर्ण हिंदुओं की फांसीवादी कांग्रेस कांग्रेस को किसने कहा? तो इसका सही आंसर है मोहम्मद अली जिन्ना ने। मोहम्मद अली जिन्ना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले भारतीय नेता कौन थे? तो इसका सही आंसर है doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूँ, यह कथन किसका है? तो इसका सही आंसर है पंडित नेहरू का। पंडित नेहरू का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खिलाफत आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो इसका सही आंसर है मोहम्मद अली और शौकत अली ने शुरू की थी। यानी खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया था? मोहम्मद अली और शौकत अली ने 1919 में, 1919 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम के गांधी को सबसे पहले महात्मा किसने कहा? तो इसका सही आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर ने एम के गांधी को सबसे पहले महात्मा कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर है बदरुद्दीन तैयब। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एम के गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा? तो इसका सही आंसर है सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस ने एम के गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा। ठीक है, सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिना ताज का बादशाह, बिना ताज का बादशाह किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है सुरेंद्र नाथ बनर्जी को। सुरेंद्र नाथ बनर्जी को बिना ताज का बादशाह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है ए ओ ह्यूम को। ए ओ ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है, जिन्होंने कांग्रेस की स्थापना की थी अठारह सौ पचासी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? तो इसका सही आंसर है बारदोली सत्याग्रह की सफलता के बाद वहां की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने प्रदान की। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के पितामह किसको कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है दादा भाई नौरोजी को। दादा भाई नौरोजी को भारत के पितामह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुभाष चंद्र बोस को सबसे पहले नेताजी किसने कहा था? तो इसका सही आंसर है एडोल्फ हिटलर ने। एडोल्फ हिटलर ने सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा था। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राष्ट्रीय युवा दिवस किससे संबंधित है? तो इसका सही आंसर है स्वामी विवेकानंद से। राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद से संबंधित है, जो कि 12 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गोखले के आध्यात्मिक और राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका सही आंसर है M G Ranade. M G Ranade Gokhale के आध्यात्मिक और राजनीतिक गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा? महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा? तो इसका सही आंसर है दोस्तों विंस्टन चर्चिल ने। विंस्टन चर्चिल ने महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका सही आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है सरदार पटेल को। सरदार पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका सही आंसर है देशबंधु चितरंजन दास। देशबंधु चितरंजन दास सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैं देश का बालू से ही कांग्रेस से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा। मैं देश के बालू से ही कांग्रेस से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा, यह कथन किसका है? तो इसका सही आंसर है महात्मा गांधी का। यह कथन महात्मा गांधी का है। तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, भारत भारत भारतीयों के लिए, भारत भारतीयों के लिए यह नारा किसने दिया? तो इसका सही आंसर है आर्य समाज ने। आर्य समाज ने। तो दोस्तों I am sure ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहीं पे होता है इस टॉपिक का the end. और ऐसे ही और Videos पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें और वीडियो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, बी कनेक्टेड और देखते रहिए Todaysdawneducation.